नमस्कार आप देख रहे हैं एक्स्पोज इंडिया आई ये नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर सुप्रीम कोट ने केंद्र और पंजाब सरकार के पैनलों को पी ए मूदी की सुरक्षा में हुई भारी चू के मामले पर सुमवार तक कारवाई ना करने को कहा है अब इस मामले में अगली सुनवाई दस जन्वडी यानि सुमवार को होगी दिल्ली में कोविड के बढ़ते प्रकोप के बीच सापताहांत करव्यू लागू शुक्रवार रात दस बज़े से सोमार सुबा पाँच बज़े तक रहेगा सापताहांत करव्यू पंजाब के मुख्य मंत्री चरंजीत सिंग्चन्णी ने आरोप लगाया है कि नरेंद्र मोदी की जान के खत्री की नौटंकी का उदेश्यू में लोकतांत्रिक धंग से चुनी गई सरकार को गिराने का है उन्होंने कहा है कि प्रधान मंत्री एक सम्मानित नेता है और उनके कत्के नेता को इस तरह की घटियान और टंकी में शामिल होना शोभा नहीं देता है प्रधान मंत्री मोदी के पांच जन्वरी को पंजाब दोरे के दोरान हुई सुरक्षा के भारी चूक के मामले पर जांच करने के लिए केंद्र गिरह मंत्राले ने तीन सदस्य कमेटी का गठन कर दिया है इसके लिए आज पंजाब पुलिस प्रमुक एस चटोपादय सही 13 अनवेश रिष्ट अधिकारियों को तलब किया गया भारत में पिछले 24 घंटे में करूना वाइरस के 1,17,100 नई केस सामने आये हैं बता दे कि गुरुआर को ये आंकड़ा 90,000 के पाल रहा Sydney में Australia और England के भी चल रहे एसे सीरीज के चौथे टेस्ट का तीसरा दिन आज ऐसी ही देश दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे है एक्सपोस इंडिया एक्सपोस इंडिया